तो नया साल 2024 अभी बस 2 ही दिन बीते हैं, लेकिन शुरुआती 2 दिनों में जापान के लिए भयानक तबाही और मुश्किल का ये दिन है, क्योंकि पहले दिन यानी साल के पहले ही तारीख को भूकंप के झटके जापान ने महसूस किए और फिर दूसरे दिन यानी आज भीषण अग्निकांड का जापान गवाह बना। जापान के एक एयरपोर्ट पर यानी टोक्यो के haneda airport पर 379 लोगों की जान आग के गोले से लिपट गई, लेकिन राहत की बात यह रही कि वो सभी लोग सुरक्षित निकाल लिए गए। एक हवाई जहाज दूसरे छोटे विमान से टकराया और उसके बाद सब कुछ जैसे लग रहा था खत्म ही हो जाएगा, लेकिन चुस्त तैयारियों और सूझबूझ के कारण एक बड़ा हादसा टल गया। देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
रनवे पर दौड़ता दैत्याकार आग का गोला, आग का गुबार, जलता रहा जहाज, मच गई चीख पुकार, जापान में हाहाकार। साल की शुरुआत जापान के लिए दुनिया में सबसे बुरी मानी जा सकती है। धू धू करता ये जहाज रनवे पर तेजी से दौड़ता दिख रहा है। अब तक किसी को नहीं पता कि इस विमान में कितने लोग सवार हैं, इस विमान में आग कैसे लग गई है, क्या इसमें सवार लोग बचे भी हैं या फिर हादसे का शिकार हो गए हैं। जैसे ही ये तस्वीरें एयरपोर्ट पर मौजूद लोगों को दिखीं, सबकी सांसें अटक गई। हर किसी के मन में यही सवाल आ रहा था कि आखिर जापान क्यों हादसों का देश बनता जा रहा है। लेकिन इस वक्त किसी के लिए कुछ भी सोच पाना मुश्किल था। इस वक्त विमान में सैकड़ों यात्री सवार थे और बाहर एयरपोर्ट पर मौजूद अधिकारियों के सामने चुनौती इनको बचाने की थी। और क्योंकि ये जहाज आग का गोला बन रनवे पर दौड़ रहा था। आपको बता दें कि ये तस्वीरें जापान के टोक्यो में लैंडिंग के दौरान की हैं, जब इस जहाज में भीषण आग लग गई। यह हादसा haneda airport पर हुआ है। अब तक की खबरों के मुताबिक ये विमान पहले एक छोटे से प्लेन के साथ टकराया था, जिसके बाद इतना बड़ा हादसा हुआ। इस हादसे के काफी देर बाद तक किसी के लिए कुछ भी समझना मुश्किल था, क्योंकि जैसे ही विमान एयरपोर्ट पर उतरा, यहां चीख पुकार मच चुकी थी। दरअसल विमान में आग लगने से इसमें मौजूद लोगों का दम घुटने लगा, लोगों की सांसें थमने लगी। हालांकि ऑक्सीजन की कमी के चलते प्लेन के भीतर खुद ब खुद ऑक्सीजन मास्क खुल गए। आपको एक बार फिर बता दें कि अब तक क्या क्या हुआ।
विमान न्यू हिनोत्से से हानिदा जा रहा था और ये छोटे से विमान के साथ टकरा गया। इस विमान में 367 यात्री सवार थे। चालक दल के 12 सदस्य भी इसमें मौजूद थे। सबसे अच्छी बात यह है कि सभी सुरक्षित बच गए। फिर भी दूसरे एंगल से लैंडिंग का वीडियो देखें तो साफ देखा जा सकता है कि विमान लैंड होने के साथ ही उसके निचले हिस्से में आग का गुबार दिखने लगा। खबरों के मुताबिक कोस्ट गार्ड के विमान से इस आग उगलते विमान की टक्कर हुई थी। ये विमान उसे घसीटते हुए ले जाने के चलते इतनी बड़ी दुर्घटना का शिकार हो गया। हालांकि हादसे के तुरंत बाद ही यात्रियों को विमान से नीचे उतारने का काम युद्ध स्तर पर शुरू हो गया। मौके पर दमकल अधिकारियों की टीम भी पहुंच गई और लोगों की जान बचाने में अपनी अहम भूमिका निभाई। लेकिन इन लोगों की जान बचाना बिल्कुल भी आसान नहीं था, क्योंकि इन सभी विमान सवार लोगों के पास बचने का एक ही मौका था, वो भी ऐसा कि बच सके तो बचो वरना काल के गाल में समा जाएं। खैर, इस हादसे ने दुनिया को एक सीख और दी है कि समय रहते ऐसे हादसों से जान बचानी हो तो बिना विवेक खोए धैर्य से ही मौत को मात दी जा सकती है। Bureau report, Zee Media.
तो जापान की राजधानी टोक्यो के haneda airport पर आखिर क्या हुआ, कैसे हुआ, एक बार फिर आपको तस्वीरों के जरिए समझाते हैं। विमान से उतरते वक्त एयरपोर्ट के रनवे पर कोस्ट गार्ड का एक विमान खड़ा हुआ था। यानी ये जब विमान रनवे पर उतरा तब उस दौरान ये जब रनवे पर आगे बढ़ रहा था, टारमैक की तरफ जा रहा था, उस वक्त ये टकराया कोस्ट गार्ड के एक विमान से। और देखिए, यात्री विमान एयरपोर्ट पर लैंड कर रहा था, तभी कोस्ट गार्ड के एक विमान से इसकी टक्कर हो जाती है। और उस वक्त की तस्वीरें हैं जिस वक्त ये टक्कर हुई थी। और टक्कर के बाद कोस्ट गार्ड का विमान वहीं धू धू कर जलने लगा और जापान एयरलाइंस का ये यात्री विमान जलते हुए आगे बढ़ गया। मतलब haneda airport पर एक साथ दो दो विमान जल रहे थे। आप इस वीडियो को देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि एयरपोर्ट पर एक साथ दो विमान जब जल रहे हों तो वहां किस तरीके की स्थिति रही होगी, किस तरीके की अफरा तफरी होगी और साथ ही इस विमान में सवार पायलट्स और यात्रियों पर क्या गुजरी होगी, क्योंकि यह विमान तेजी से आग के गोले में तब्दील हो रहा था। जापान में जो विमान जल गया उस पर ये तस्वीरें देखिए।
Zee News.